Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे SULA vineyards लिमिटेड के बारे में। देखिए एडवांटेज क्या है ना इस कंपनी को कि इसके पास में वाइन के अलावा प्रॉपर्टी का बिजनेस भी है। प्रॉपर्टी का बिजनेस इनका ज़बरदस्त और एक बहुत ही अच्छा एस्पेक्ट है इनके लिए। वाइन का मार्केट जो है इंडिया के अंदर एक ग्रोइंग मार्केट है, एक ग्रोइंग ट्रेंड वाला मार्केट है। नए जनरेशन के अंदर कंपैरेटिवली हम लोग हायर लेवल पे विटनेस करते हैं वाइन का मार्केट ग्रो करते हुए, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे समझना। बट ऑल्दो अगर हम लोग इसके कंपटीशन से बात करें जो हार्ड लिकर का कंपटीशन है, तो ये उसके क्लोज भी नहीं है अभी, तो मुझे लगता है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है समझना। 4500 करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का पी 46.1 पे है, इंडस्ट्री के पी से ऊपर है। पेग रेशियो 1.25 के आसपास है। पेग रेशियो मुझे लगता है हेल्दी है बिकॉज सेल्स नंबर के अंदर हमें कहानी पता चल रही है। देखो 3.34% की ग्रोथ जहाँ फाइव इयर्स में थी, थ्री इयर्स में 8.39% की है, तो पेग रेशियो मुझे लगता है आने वाले टाइम में एडजस्ट हो जाएगी बिकॉज ग्रोथ जो है वो बहुत तेजी से कैचअप कर रही है यहाँ पे, तो वो इंपॉर्टेंट चीज़ है समझना। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इस कंपनी के रिजल्ट्स की, तो दिसंबर 2022 में 180 करोड़ के सेल्स, 2023 में बढ़ के 193 करोड़ के हुए। एंड क्वार्टर थ्री जो होता है वो जनरली इनके लिए एक बहुत अच्छा क्वार्टर भी होता है। उसके पीछे रीजन क्या होता है कि इंडिया के अंदर फेस्टिविटी का सीजन होता है एंड फेस्टिविटी के अंदर लोग जनरली ज़्यादा स्पेंड करते हैं। 35% के करीब मार्जिन बना, मार्जिन कंपनी मेंटेन कर रही है, ऐसा नहीं हो रहा है कि सेल ज़्यादा आ रही है तो इनको बहुत प्रॉब्लम हो रहा है मार्जिन को कैचअप करने में, तो वो एक बहुत अच्छा पॉइंट है इस कंपनी के पर्सपेक्टिव के लिए। 41 करोड़ का नेट प्रॉफिट बना है यहाँ पे। एनुअल लेवल पे सेल्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो 2021 में 306 करोड़ के सेल्स थे। देखो 2018-2019 में सेल्स इसके पीक हो रहे थे और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा उस समय स्पेंड भी किया था, एडवर्टीजमेंट्स भी करी थी। अभी अगर हम लोग देखें कोविड में इनके जो सेल्स हैं वो ड्रॉप हुए, अभी रीबाउंस कर रहे हैं बट उस लेवल तक नहीं पहुंचे हैं। ट्रेडिंग 12 मंथ्स में 541 करोड़ के सेल्स हमें देखने को मिल रहे हैं। 32% के करीब यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रहा, नेट प्रॉफिट 88 करोड़ का रहा, 10 रुपीस का ईपीएस हमें देखने को मिला। 260 करोड़ के करीब यहाँ पे कंपनी के बोरिंग्स है, जिसमें शॉर्ट टर्म बोरिंग्स का कंपोनेंट ज़्यादा है एंड वो अभी रिसेंटली भी इन्होंने बढ़ाया है। तो यहाँ पे किस पैसे का क्या करेंगे वो देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ की बात करते हैं तो 157 करोड़ इनका ऑपरेशन से प्रॉफिट बना। रिसीवेबल्स के अंदर अमाउंट नेगेटिव गया है इस, इस बार, तो मतलब कैश जो है रिसीवेबल्स के अंदर स्टक है। एंड अगर हम लोग यहाँ पर इन्वेंट्री की बात करें तो उसमें 20 करोड़ के करीब जो कैश है वो स्टक है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप देखेंगे कि प्रमोटर्स के पास में 26% ऑफ द कंपनी है एंड एफ आई आईज ने इसमें अपने स्टेक को काफ़ी तेज़ी से बढ़ाया था। इनफैक्ट अभी हम लोग ये बल्क डील का डेटा देख रहे थे तो Morgan Stanley Asia Singapore limited ने भी जो है इन्हें बाय किया है, eight lakh sixty five thousand shares को बाय किया फाइव सेवेंटी फाइव रुपीज़ के प्राइस से। यहाँ पे एफ आई एस ने ऑल्दो अभी रिसेंटली थोड़े से स्टेक में एग्जिट लिया है एंड डी I S ने भी बहुत अच्छे तरीके से पोजीशन बनाई है। ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है सर्टेनली इस कंपनी के लिए। वर्लिन वेस्ट एशिया ने यहाँ पे एग्जिट लिया था, उसके अराउंड न्यूज़ भी आया था। यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं ये रहा न्यूज़, तो इसके अराउंड न्यूज़ आया था जो लास्ट न्यूज़ रहा है।
बाकी जो इन्वेस्टर्स एंड कंपनीज होल्ड करते हैं वो आपके स्क्रीन पर है। चार्ट्स पर डिस्कशन करते हैं। देखो यहाँ पे जब ब्रेकआउट आया था ना, ये ब्रेकआउट क्यों आया था मैं आपको बताता हूँ। काफी सारी न्यूज आ गई थी कि F I S and D I S ने बहुत अच्छा स्टेक जो है इसमें बनाया, जिसकी वजह से आप देखें दो दिन के अंदर जिस तरीके ब्रेकआउट आया। एंड ये वाली वीडियो मेरे चैनल पर है अभी भी, अगर आप जाकर देखना चाहते हैं तो आपको मिल जाएगी। सेम हम लोगों ने उस दिन भी डिस्कस किया है कि ये एक, एक हाइप में किसी भी चीज़ को बाय करना ना थोड़ा सा रिस्कियर एंड पे होता है। तो सेम चीज़ हमें देखने को मिली अल्टीमेटली। हाँ, टाइम ज़रूर लग गया वहाँ से। अगर आप यहाँ पे देखेंगे 8 जैन की ये बात है तो ऑलमोस्ट क्लोज टू 40-50 डेज लग गए वहाँ से वापस आते आते। बट यहाँ पे एक पुल बैक जो है हमें अल्टीमेटली देखने को मिला and somewhere close down to ये जो करेक्शन रहा है ऑलमोस्ट 20% का फ्रॉम द टॉप रहा है। देखो अगर ये लेवल बीट होता है ना, ये जो इसका सपोर्ट रीजन है 527 वाला उसके काफ़ी पास है, तो पॉसिबिलिटीज बनेंगे कि मोमेंटम थोड़ा सा रुक सकता है। <clears throat> बट गैदर होने में अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैं आपको बताता हूँ क्यों। एक बार जब स्टॉक एक नया लेवल देख लेता है ना तो वापस जाना उसके लिए बहुत बड़ी बात नहीं होती है। वो एक चीज़ आप समझ कर चलना है यहाँ पे, बिकॉज कंपनी फंडामेंटली कोई प्रॉब्लम नहीं है कंपनी के अंदर। वो वैल्यूएशन पे भी कंपनी ऐसा ही परफॉर्म कर रही थी, इस वैल्यूएशन पे भी कंपनी वैसा ही परफॉर्म कर रही है, वो समझ कर चलना है। इनफैक्ट रिजल्ट्स बेटर रहे हैं, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे समझना। दूसरी चीज़, ये जो जोन है यहाँ पे हम लोग अच्छी बाइंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फाइव ट्वेंटी सेवन के आसपास में भी हम लोग अच्छी बाइंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इस जोन में भी हम लोग अच्छी बाइंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर समझना। दूसरी चीज़ लेवल्स, तो इनिशियली 670 का ये जो लेवल है वही क्रिटिकल लेवल रहेगा एंड इस सपोर्ट को अगर ब्रेक किया 507 के नीचे गया तो थोड़े से प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, बट पॉसिबिलिटीज यहाँ से काफ़ी कम नज़र आ रहे हैं कि ये लेवल ब्रेक होगा, बिकॉज वॉल्यूम के अंदर आप खुद देख सकते हैं ग्रेजुअल ड्रॉप हमें देखने को मिला। But with that said, I hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next one.